जो वरत चुक्के से रोज दीपक जला कर ये तीन शब्द बोल देती हो, उनके पती उनके काबू में रहते हैं और पैसा उनके हातों में होता है। हिंदु धर में जो भी हम पूजा पाट करते हैं उसका साक्षी दीपक को माना जाता है। अब रतेग घर में हर रोज दीपक जलाने का नियम भी बताया जाता है, तो अगर आप एक महिला है और अपने घर में लगातार एक, दो या तीन या इससे जादा की संख्या में दीपक हर रोज जलाती होंगी, तो क्या आपकी घर में पैसो की तंगी रहती है, आपके पती का पर हमेशा खाली रहता है, आपके जोली में धन नहीं टिकता, या फिर आपके पती आपकी बात नहीं सुनते, अगर आपको भी अपनी जीवन में ऐसी कई परेशानी का सामना करना पड़ता है, तो बागेश्वर धांग सरकार पंडित धिरेंदेटेशन शास्तिरी जी का ब पूजा पाट का साक्षी बताया जाता है, कहा जाता है कि हम ईश्वर को जो भी पूजा पाट समर्पित करते हैं, उसका साक्षी दीपक होता है, अगर हम पूजा करते समय दीपक नहीं जलाते, तो हमें पूजा करने का पूरा फन नहीं मिलता है, तो ऐसे में हमारे गुरु और आप को घाय का शुद्द घी मिल जाता है तो और वी जाधा उक्तम होता है और आपका बीपक आको और जाधा फल देता है तो दोस्तों यह चीज्द करिएगा इसके बाल आपको दूसरा दीपक जलाना है यह दीपक को तुलसी का पौधान नहीं लगा होगा तो ऐसे में गुरुजी का कहना है कि आप एक दीपक मंदिर में जलाने के बाद एक शुद्ध घी का दीपक अपने घर के तुलसी की क्यारी में जरूर जलाएं अब जो तीसरा दीपक जलाना है ये दीपक आपको जलाना है अपने घर की चौखट पर लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है कि मंदिर में और तुलसी की क्यारी में आपको शुद्ध घी का दीपक जलाना है लेकिन जो दीपक आप अपने घर की चोखट पर जलाएंगे ये दीपक सरसू के तेल का दीपक होना चाहिए इस बात का आपको ध्यान रखना है तो गुरुजी ने बताया कि मिलाओ को कितने दीपक हर रोज अपने घर के मंदिर में जलाने चाहिए अब आपको बता देते हैं कि गुरुजी ने कौन सा वो चमतकारी मंत्र बताया है जो आपको दीपक जलाते समय बोल्या है तब ही उनके पती हमेशा उनकी बात सोनेंगे और उनकी जेव हमेशा पैसों से भरी रहेगी और उनकी तिजोरी कभी भी खाली नहीं होगी तो ऐसे में गुरुजी का कहना है कि दीपक के चमतकारी मंत्र के लिए आपको हनवान जी के सामने एक शुद्ध घी का दीपक जलाना है और उसके बात ये मंत्र शुभम करोती कल्याणम आरोग्यम धन संपदम शत्रो बुद्धी विनाशाय दीपम जोती नमस्तु के कजाप आपको पांच बार करना है इस मंत्र का अर्थ है कि शुब और कल्यार करने वाली अरोगी और धन संपदा देने वाली शत्रूब बुद्धी का विनाश करने वाली दीपक की जोती को मेरा नमश्कार इस मन्त के परभाव से आपने जो दीपक जलाया होता है यह दीपक सुद्ध हो जाता है और उसके बाद आप हनुमान जी से जो भी मनुकामना या जो भी मननत मांगते हैं, हनुमान जी आपके उस मननत को पूरा करही देते हैं गुरुजी कहते हैं कि अगर इस उपाय को आप करना चाहते हैं तो इस उपाय को आप किसी भी मंगलवार वाले दिन से शुरू करिएगा तो दोस्तों उमीद करते हैं कि अगर कोई परिशान यहां आपके घर में चल रही है आपके घर में भी पैसों की वज़र से अनबन बनी रहती है तो आप भी गुरुजी का बताया हुआ यह उपाई जरूर अपना के देखेंगे और दोस्तों कमेंट वोक्स पर अपनी रहे जरूर शेयर कीजेगा और बाला जी महराज की कृपा इस उपाई को करके प्राप्त करिएगा तो दोस्तों उमीद करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो लाइक कीजेगा और इस वीडियो की जानकारी सभी लोगों को जरूर शेयर कीजेगा दोस्तों इस वीडियो में दी गई सारी जानकारी हमने इंटरनेट के माध्यम से लिए इसमें हमारा पूल भी अस्तक शेप नहीं है इस वीडियो का मक्सित किवाल आप सभी को पूरी जानकारी देना है ना कि कि किसी की भी धार में भावनाओं को ठेस पहुंचाना वीडियो का अंत तक देखने के लिए आप सभी का धिन्यवाद तो मिलते हैं अगले वीडियो में झाले में अगले झाले वीडियो का में वीडियो का है यह जो में थाची है जातंत।